Hello everyone, welcome to PhD Jobs and Admissions. This is Ankita Sood and students, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं छत्रपति शाहू जी महाराज यूनिवर्सिटी जो कि कानपुर में सिचुएटेड है, इसके PhD entrance exam के लिए क्विक रिवीजन सीरीज। सो आप सभी को पता होगा कि एग्जाम की डेट आ चुकी है, एग्जाम आप लोगों का 13 मई को होने वाला है। सो, अभी बहुत ही कम टाइम आप सभी के पास बाकी है। सो, अगर आप लोग इस समय पे रिवीजन करोगे तो आप लोग डेफिनेटली इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। सो, ये कंप्लीट वीडियो लेक्चर सीरीज उन सभी स्टूडेंट्स के लिए भी है जिनकी प्रिपरेशन अभी हो चुकी है, क्योंकि उन लोगों की इसमें रिवीजन हो जाएगी। एंड उन सभी के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है जिन्होंने अभी तक पढ़ाई करना भी शुरू नहीं किया है research methodology के लिए। तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि वन वीक में भी अगर आप लोग हमारी ये लेक्चर सीरीज को फॉलो करते हो, जो भी ट्रिक्स हम आपको बताते हैं उनको फॉलो करते हो, तो डेफिनेटली आप लोग बहुत अच्छे स्कोर के साथ इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आप लोग पीएचडी करना चाहते हो तो आप सभी को पता होना चाहिए कि आपके पेपर पैटर्न को दो सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है, that is paper one and paper two, या फिर इसको section A and section B भी बोला जाता है। पेपर टू होता है आप लोगों का subject centric paper and paper one होता है common paper. So common paper में research methodology से 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंड पासिंग मार्क्स भी जो है वो 50% ही चाहिए। इसका मतलब ये है कि अगर आप लोग सिर्फ और सिर्फ research methodology को भी अच्छे से पढ़ लेते हो तो भी आप लोग किसी भी govt University में पीएचडी प्रोग्राम में एडमिशन ले सकते हो। सो, इसकी प्रिपरेशन के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं फुल सिलेबस नोट्स। ये नोट्स अपडेटेड नोट्स हैं, इसमें हर एक चीज को रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ, डायग्राम्स के साथ जो है वो प्रेजेंट किया गया है। इसी के साथ हम आपको देते हैं 10 फुल सिलेबस mock test, यानी कि research methodology के जितने भी टॉपिक्स हैं सभी पे सेपरेट mock test हम आपको देते हैं। साथ ही most expected MCQ सीरीज, जिसमें हम आपके लिए लेकर आए हैं 1000 plus MCQs PDF on research methodology. ये 1000 प्लस MCQs में हमने मोस्ट रिपीटेड टॉपिक्स पे क्वेश्चंस कवर किए हैं एंड एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। सो वन वीक में अगर आप लोग ये 1000 MCQs को सिर्फ एक से दो बार पढ़ भी लेते हो ना, तो भी मैं गारंटी देती हूँ कि आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। एंड हमारे बहुत से स्टूडेंट्स का हमें ये फीडबैक आया था कि research methodology में 50 में से 30 टू 40 क्वेश्चंस उनके इसी कंटेंट से पूछे गए थे। एंड ये क्वेश्चंस ना सिर्फ आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए बल्कि आपके इंटरव्यू प्रोसेस में भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, इस चीज़ की हम आपको गारंटी देते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस कंप्लीट कोर्स की फी है सिर्फ 599। सो 599 पे करके आप अपना पीएचडी करने का ड्रीम पूरा कर सकते हो। ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। सो इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप लोग व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो एंड हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं।
हमारा आज का पहला क्वेश्चन है which is the main objective of research. तो यहाँ पे हम लोग बेसिक क्वेश्चन से एडवांस टॉपिक्स पे जाएंगे, ठीक है। एंड अगर आप लोगों को इन क्वेश्चन का आंसर पहले से आता है तो आप लोग इसको नोट कर लीजिए एक नोटबुक में, एंड लास्ट में आपने कितना स्कोर किया है वो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। सो रिसर्च के ऑब्जेक्टिव से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में टू टू थ्री क्वेश्चन, ठीक है। सो ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है टू रिव्यू द लिटरेचर, यानी कि जो भी साहित्य है उसको अच्छे से समझना, उसको रिव्यू करना। To summarise what is already known, ठीक है, जिस चीज़ के बारे में हमें पता है उस चीज़ की समरी करना, यानी कि संक्षेप में उसके बारे में जानना। To get an academic degree, यानी कि जो डिग्री हम चाहते हैं सिर्फ उसी के लिए क्या हम रिसर्च करते हैं। एंड लास्ट ऑप्शन है टू डिस्कवर न्यू फैक्ट्स और to make fresh interpretation of new facts, ठीक है, कि नए फैक्ट्स को ढूंढना एंड उसके लिए कोई फ्रेश इंटरप्रिटेशन लेना, यानी कि कोई नई व्याख्या करना, नए तथ्यों को उसमें लेकर चलना, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर कि रिसर्च का मतलब क्या होता है। कोई हमारे पास प्रॉब्लम है, ठीक है, जिसका आंसर हमें नहीं पता, जिसका सॉल्यूशन हमें नहीं पता, तो उसको ढूंढने के लिए नए फैक्ट्स को डिस्कवर करना एंड कोई नई इंटरप्रिटेशंस को लेकर चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिसर्च क्या है, शोध क्या है। So working in a scientific way to search for truth of any problem, यानी कि किसी प्रॉब्लम के सच्चाई को ढूंढना। सर्चिंग अगेन एंड अगेन, यानी कि किसी चीज को बार बार ढूंढना। Finding solution to any problem, किसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को ढूंढना, या फिर none of the above. So इस तरह के क्वेश्चन में मुझे पता है कि आपको लग रहा होगा कि ये तीनों ऑप्शंस कहीं ना कहीं ठीक है, तो यही एग्जाम में आप लोगों को पता होना चाहिए कि जहाँ पे सभी ऑप्शंस करेक्ट लगने लगे तो हमें क्या स्टेप लेना चाहिए। तो इसका राइट आंसर पहले बताती हूँ, वो है ऑप्शन नंबर वन। तो रिसर्च एक साइंटिफिक मेथड है जिसमें हम लोग किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढते हैं, ठीक है। एक साइंटिफिक मेथड है, साइंटिफिक की जगह लिखा जा सकता है कि एक स्ट्रक्चर्ड मेथड है, ठीक है। इसमें एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है, एक प्रॉपर फॉर्मेट हमें फॉलो करना होता है, ठीक है। सो इस तरह के क्वेश्चन में आपको याद रखना है, जो मोस्ट आप लोगों को लगे कि पब्लिक के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या स्टेटमेंट करेक्ट हो सकती है, आपने उसी को सेलेक्ट करना है। Next question is the common test in research demands much priority on. So research का जो कॉमन टेस्ट होता है उसमें ज्यादा प्रायोरिटी यानी कि ज्यादा प्राथमिकता किसको दी जाती है? Objectivity, usability, reliability, all of the above. So right answer है option number four, that is all of the above. तो हमारा जो क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्टिव भी होना चाहिए, एक प्रॉपर ऑब्जेक्टिव भी होना चाहिए उसका, यूजेबिलिटी कि वो आगे आने वाले समय में हमें यूज भी हो, रिलायबल होना चाहिए, विश्वसनीय होना चाहिए। तो ये तीनों चीजें एक रिसर्च में होना बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a characteristics of research. So not पे फोकस रखिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स इस पे ध्यान नहीं देते एंड क्वेश्चन गलत हो जाता है, ठीक है।
सिस्टमैटिक, मैंने अभी बताया कि रिसर्च एक स्ट्रक्चर्ड और सिस्टमैटिक प्रोसेस है। रिसर्च का ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, ये भी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में डिस्कस किया। लॉजिकल होना, होना चाहिए, तार्किक होना चाहिए, यानी कि या फिर पर्सपेक्टिव होना चाहिए, ठीक है, परिप्रेक्ष्य होना चाहिए। तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। तो ये तीनों चीजें जो हैं, ये तीनों चीजें होनी चाहिए रिसर्च में। लॉजिकल का मतलब है कि जो भी हम काम कर रहे हैं रिसर्च में वो लॉजिक कहीं ना कहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि विदाउट लॉजिक हम लोग बस काम करना शुरू कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is correct. तो करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढनी है। डिस्कवरीज आर रिसर्चेस। सो जो डिस्कवरी होती है उन्हीं को रिसर्च बोलते हैं। रिसर्चेस लीड टू डिस्कवरी, यानी कि हम कोई रिसर्च करते हैं उसी से हम कोई नई डिस्कवरी कर सकते हैं। शोध से खोज होती है, इधर बोला गया है खोज ही शोध है। Invention and research are related, यानी कि आविष्कार और अनुसंधान दोनों एक दूसरे से संबंधित है, या फिर नन ऑफ द अबव। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी बेसिक डेफिनेशन है। तो राइट आंसर है डिस्कवरी जो होती है यही रिसर्चेज होती हैं, खोज ही शोध होता है। रिसर्च की बेसिक डेफिनेशन है, फर्स्ट लेक्चर में मैंने बताई है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है for advancing knowledge the latest strategy used by the mankind is. So अपने नॉलेज का जो एडवांस लेवल हमें चाहिए तो लेटेस्ट स्ट्रेटेजी जो है एक पर्सन यूज करता है वो क्या होनी चाहिए? कंसल्टिंग एंड अथॉरिटी, किसी प्राधिकरण से सलाह लेना, डिडक्टिव थिंकिंग, साइंटिफिक थिंकिंग या फिर इंडक्टिव थिंकिंग। तो राइट आंसर है option number three, that is scientific thinking. तो साइंटिस्ट क्या करते हैं, न्यू डिस्कवरीज करते हैं, एक्सपेरिमेंट्स करते रहते हैं। तो साइंटिफिक थिंकिंग के लिए हमेशा हम लोग एक्सपेरिमेंटल रिसर्च का यूज करते हैं। तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जहां भी यूज होगा तो वहां पे हम लोग नई स्ट्रेटेजीज को यूज करके, कोई नए उपयोग को यूज करके अपने नॉलेज को बढ़ाते हैं, नए नए एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following research types focus on ameliorating the prevailing situation, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा शोध प्रकार प्रचलित परिस्थितियों को सुधारने पर केंद्रित है? फंडामेंटल रिसर्च, जिसको कि हम लोग बेसिक या फिर प्योर रिसर्च बोलते हैं, अप्लाइड रिसर्च, एक्शन रिसर्च, ठीक है, अप्लाइड और एक्शन जो है वो फंडामेंटल पर भी बेस्ड होते हैं, एंड एक्सपेरिमेंटल रिसर्च यानी कि प्रायोगिक रिसर्च। सो इसका राइट आंसर है हमारे पास option number three, that is action research, ठीक है। सो ये रिसर्च का एक ऐसा टाइप है जो कि फोकस करता है एमिलियोरेटिंग द प्रिवेलिंग सिचुएशन, ठीक है, यानी कि जो प्रचलित परिस्थितियां हैं, परिस्थितियां हैं उनको सुधारने में ये हमें हेल्प करता है। सो एक्शन रिसर्च होता है जहां पे हम लोगों को इमीडिएट एक्शन लेना है। जैसे कि मान लीजिए स्कूल है, हॉस्पिटल है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो गई, ठीक है, हॉस्पिटल में कोई प्रॉब्लम होगी, इमीडिएट हम लोगों को उसका सॉल्यूशन ढूंढना है, हम लोग किसी अथॉरिटी या सीनियर्स का वेट नहीं कर सकते, इमीडिएटली सॉल्यूशन लेना है, तो वहाँ पे हम एक्शन रिसर्च का यूज़ करते हैं। ये जितने भी टाइप्स हैं मैं यहाँ पे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये चीज़ें हमने थियोरी लेक्चर्स में एक्सप्लेन की हैं। आप लोग उन वीडियो लेक्चर सीरीज को जो है फॉलो कर सकते हो, वो गारंटीड नोट्स हैं, गारंटीड लेक्चर्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a detailed description of methodology of research is required in, ठीक है, सो डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन जो होता है research methodology का वो किसमें बताया जाता है? थीसिस, डिसर्टेशन में, सिंपोजियम, वर्कशॉप में, सेमिनार पेपर आर्टिकल में, या फिर कॉन्फ्रेंस एंड सेमिनार पेपर्स में, ठीक है। सो ये जितने भी टॉपिक्स हैं ना, ये सब आपको पता होने चाहिए। टू टू थ्री क्वेश्चंस आते हैं कि थीसिस और डिसर्टेशन क्या होता है, सिंपोजियम और वर्कशॉप क्या होता है, सेमिनार पेपर आर्टिकल क्या होता है, कॉन्फ्रेंस एंड सेमिनार पेपर्स क्या होते हैं। सो इसका राइट आंसर है option number one, that is thesis and dissertation. Next question है, which of the following is not the critical feature of qualitative research. ठीक है, सो क्वालिटेटिव रिसर्च का क्रिटिकल फीचर कौन सा नहीं है, नॉट पे फोकस रखिएगा। Actual setting are the direct source of data. ठीक है, जो भी एक्चुअल सेटिंग होती है किसी भी रिसर्चर की वो डायरेक्ट सोर्स होता है डेटा का। Data taken the forms of word and picture. So word और पिक्चर की फॉर्म में जो भी डेटा लिया जाता है वो है। Seeking to establish relationship among measured social facts. तो सोशल फैक्ट्स के बीच में जो भी रिलेशनशिप होता है उसको एस्टैब्लिश करना, ठीक है, उसको मापना। Research becomes immersed in the situation present और past related to the phenomena. ठीक है, सो घटना से संबंधित स्थिति वर्तमान या अतीत के शोध में डिपेंडेंट होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर है option number three, that is मापा सामाजिक तथ्यों के बीच संबंध स्थापित करने की मांग। ये जो है ये क्वालिटेटिव रिसर्च का एक क्रिटिकल फीचर नहीं है, बाकी तीनों इसके फीचर्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in doing action research what is the usual sequence of steps. So action research में यूजुअल सीक्वेंस क्या होता होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में हर साल पूछा जाता है, हर साल आप लोगों को क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट वे में पूछा जाएगा, ऑप्शंस यही होंगे। तो रिसर्च में हम कौन से स्टेप को फॉलो करते हैं? सबसे पहले हम लोगों के पास एक प्लान होना चाहिए, ठीक है। तो ये और ये ऑप्शन तो हमारे गलत हो गए। एक प्लान होना चाहिए कि हम किस पे रिसर्च करेंगे, क्या क्या हम लोग स्टेप्स फॉलो करेंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। पहले प्लान होना चाहिए, प्लान पे हम लोग एक्ट करना शुरू करेंगे, फिर उस चीज़ को हम ऑब्जर्व करेंगे कि या प्लान काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, हमारे आइडियाज़ काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, एंड उसका सॉल्यूशन है वो हमें उसका रिफ्लेक्शन दे देगा कि हमने सही काम किया या नहीं, ठीक है। तो इस सीक्वेंस को आपने याद रखना है। तो यहाँ पे भी देख सकते हो फोर फेजेस होते हैं, प्लान, एक्ट, ऑब्जर्व, रिफ्लेक्ट। तो ये एक साइकिल की तरह काम करता है एंड ये सब चीज़ें एक्शन रिसर्च के अंदर होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following options are the main task of research in modern society.
सो, पहला ऑप्शन है to keep pace with advancement in knowledge. So यहाँ पे मॉडर्न सोसाइटी के मेन टास्क बोले गए हैं रिसर्च से रिलेटेड, ठीक है, ज्ञान में उन्नति के साथ तालमेल रखना, टू डिस्कवर न्यू थिंग्स, नई चीजों की खोज के लिए, to write the critic on the earlier writings, तो जो पहले से लेखन लिखे गए हैं उनकी आलोचना करने के लिए, systematically examine and critically analyse the investigation source with objectivity. So systematically examine करना है हमें किसी भी चीज के ऑब्जेक्टिव को। सो, यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है, ठीक है, आप लोग देख सकते हो कि कौन कौन से ऑप्शंस यहाँ पे करेक्ट है। सो राइट आंसर है option number one, that is four, two and one, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, one of the aim of scientific method in research is. Scientific method का मेन एम क्या होता है, ये मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग के क्वेश्चन में ही आज बताया है। Improve data interpretation, eliminate spurious यानी कि फॉल्स रिलेशनशिप, दो चीजों के बीच में कोई फॉल्स रिलेशनशिप है उसको एलिमिनेट करना, उसको हटा देना, खत्म कर देना। Confirm triangulation and introduce new variables. तो साइंटिफिक मेथड की जहां पे भी हम बात करते हैं तो वहां पे हम लोग जो फॉल्स रिलेशनशिप है, गलत चीजें जो है उनको पहले ही एलिमिनेट करने पे फोकस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the depth of any research can be judged by. So एक रिसर्च की गहराई पे अगर हम लोग जाना चाहते हैं तो उसको कैसे जज करेंगे? एक रिसर्च के टाइटल से, रिसर्च के ऑब्जेक्टिव से, टोटल एक्सपेंडिचर कितना हमने खर्च किया है, ठीक है, कितना खर्चा किया है रिसर्च पे उससे, या फिर रिसर्च की ड्यूरेशन से। बेसिक क्वेश्चन है तो यहाँ पे आंसर है रिसर्च का हमारा क्या ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। प्रपोजल में अगर ऑब्जेक्टिव मेंशन किया होगा तो हम बता सकते हैं कि रिसर्च किसके बारे में है। तो हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, research can be conducted by a person. Research किसके द्वारा की जाती है? Who has studied research methodology, जिन्होंने research methodology के बारे में पढ़ा है क्या वो रिसर्च करते हैं? Holds a post graduation degree, जिनके पास पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है कि वही रिसर्च कर सकते हैं। Possesses thinking and reasoning ability, जो थिंक, जो बहुत हायर लेवल पे सोच सकते हैं, अपनी सोच को साबित करने के लिए काम कर सकते हैं, वो रिसर्च कर सकते हैं। या फिर इस हार्ड वर्कर, जो मेहनती पर्सन होता है, क्या वो रिसर्च कर सकते हैं? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है एंड इसका आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। जिन लोगों की थिंकिंग एबिलिटी ज्यादा होती है, किसी प्रॉब्लम में फंस के वो कंफ्यूज नहीं होते हैं, उससे निकलने की एबिलिटी रखते हैं, वो लोग अच्छी रिसर्च कर सकते हैं। मेहनत का इसमें कोई लेना देना नहीं होता, ठीक है, मेहनत थोड़ी करनी पड़ती है लेकिन पूरा हम इस पे फोकस नहीं रखते क्योंकि रिसर्च में हम लोगों को हार्ड वर्क से ज्यादा स्मार्ट वर्क करना है, ठीक है। सो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज हमने बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन शुरू किए हैं। सो ये हमारी कंप्लीट लेक्चर सीरीज रहेगी एग्जाम तक, जिसमें हम लोग धीरे धीरे हायर लेवल पे जाएंगे। एक एक टॉपिक को हम लोग रिवीजन के थ्रू, रिवीजन लेक्चर सीरीज के थ्रू कवर करेंगे। सो आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल है। So thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.
पापा दाल रखो, गर्म होने आ गई मैं। लगी है इस बेचारे को भूख बहुत जोर से।